हाय एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल Jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट मैथ्स का lecture video लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें हम पढ़ने वाले हमारे नाइन्थ स्टैंडर्ड के लिए मैथ्स का पार्ट टू यानी कि ज्योमेट्री सब्जेक्ट का एक नया चैप्टर आपके लिए शुरुआत करने जा रहे हैं दोस्तों, जिस चैप्टर का नाम है चैप्टर नंबर एट Trigonometry. तो दोस्तों बहुत ज़्यादा डिमांड आ रहा था क्योंकि ये जो चैप्टर है कुछ यूनिक चैप्टर है, कुछ फॉर्मूला बेस्ड चैप्टर है, और ये चैप्टर नाइन्थ में आप जब पढ़ोगे, इस बार जब मैं आपको पढ़ाऊंगा ये नाइन्थ जो एट्थ चैप्टर है हमारा Trigonometry, ये खत्म हो जाएगा ना, फिर जब टेंथ में जाओगे ना तो सेम ऐसे ही एक चैप्टर आपको वहां पे भी देखने मिलेगा जिसका नाम रहेगा Trigonometry. एंड उसमें आपका जो कंसेप्ट रहेगा थोड़ा सा डिफरेंट रहेगा, क्योंकि आज जो हम लोग पढ़ने वाले हैं वो बेसिक पढ़ने वाले हैं कि एक्चुअल में Trigonometry क्या होता है, उसके कुछ फॉर्मूलेस हम डिस्कस करने वाले हैं। वो फॉर्मूले के बेस पे एक प्रैक्टिस सेट है, उसको भी एट पॉइंट वन है, उसको भी हम सॉल्व कराने वाले हैं। तो वीडियो आज का मैं बोलूँगा दोस्तों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, बहुत मतलब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि देखो टेंथ के बाद अगर आप साइंस पढ़ने वाले हो, साइंस सब्जेक्ट होता है आपको पता है, उसमें मैथ्स जो होता है ना उसके लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो पूरा बेसिक जो कंसेप्ट होता है मेन ज्योमेट्री का, वो यहां से मिलने वाला है आपको। तो इसके लिए वीडियो बहुत ध्यान से देखना और लास्ट तक देखना। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग समझने की कोशिश करते हैं what do you mean by trigonometry. तो Trigonometry का एक सबसे बेसिक रूल यही है कि Trigonometry अप्लाई होता है राइट एंगल ट्रायंगल्स में। हमेशा जो Trigonometry अप्लाई होता है वो किसमें होता है दोस्तों, राइट एंगल ट्रायंगल में होता है। तो let suppose I am drawing one right angle triangle. एक राइट एंगल ट्रायंगल की विशेषता ये होती है कि उसमें से एक एंगल हमेशा नाइंटी डिग्री होता है। तो समझ लो ये मेरा एक ट्रायंगल है जिसका नाम है ट्रायंगल ए, बी और सी। तो क्लियरली दिख रहा है आपको भी कि एंगल जो बी है मेरा वो 90 डिग्री है यहाँ पे, ठीक है, और बाकी के जो एंगल्स होंगे वो कोई और होंगे, लेट सपोज जो भी होंगे, ठीक है। अब ये जो ट्रायंगल है मेरा जिसमें एक एंगल मेरा बी जो है 90 डिग्री हो गया, तो लेट सपोज मैं मान लेता हूं कोई भी एक एंगल, कोई भी एक एंगल मान लेता हूं यहाँ पे कि ए जो है मेरा एक एंगल है और उसको मैं नाम दे देता हूं थीटा। अब थीटा का मतलब ये होता है दोस्तों कि कोई भी एंगल जब हम लोग कंसीडर करते हैं, ठीक है, तो हम लोग साइड कंसीडर करते हैं तो एक्स मानते हैं, वाई मानते हैं, वैसे ही हम लोग जब भी कोई एंगल को कंसीडर करते हैं उसको थीटा मान लेते हैं। थीटा को हम लोग ऐसे ओ बनाओ, उसके बीच में से ऐसा लाइन खींच दो, उसको बोलते हैं थीटा, और बोलने के लिए इसको बोलते हैं theta, T H E T T A, लेकिन लिखना हमेशा ये सिंबल से होता है थीटा, ठीक है दोस्तों। तो ये चीज आपको समझ में आ रहेगा। अब इसी के बेस पे ना कुछ फॉर्मूले है जो कि हम लोग को पढ़ना है, दैट is sine, cos और टेन। ये तीन चीजें ये पहले भी आपने पढ़ा है, साइन, कॉस, टेन, लेकिन एग्जैक्टली में ये इसका मतलब क्या होता है मैंने बहुत बार बताया हुआ है। जब भी साइंस का एक लेक्चर हुआ था आपको याद होगा, उसमें कुछ साइंस चैप्टर नंबर टू था नाइन्थ स्टैंडर्ड में आपके chapter number two work and energy में एक टॉपिक आया था कॉस थीटा वाला, ठीक है ना, एक फॉर्मूला हमने डिराइव किया था, आपको याद होगा तो आपको याद होगा। तो सेम उसी चीज़ के वजह से यहाँ पे हम लोग वो पढ़ने वाले हैं, क्योंकि मैंने वहाँ पे भी आपको बोला था कि जब हमारा ज्योमेट्री का टॉपिक आएगा Trigonometry वाला, तो वहाँ पे आपको कंसेप्ट समझ में आएगा। तो कंसेप्ट ये है कि तीन फॉर्मूले होते हैं। कौन कौन से फॉर्मूले होते हैं तीन? एक होता है आपका साइन, ठीक है, एक होता है आपका साइन कंपोनेंट, दूसरा होता है आपका कॉस, ठीक है, ये तीनों मैं बताऊंगा। कॉस होता है, ये थीटा बाद में लिखूंगा, लेकिन अभी पहले मतलब बता दूं आपको। और तीसरा होता है टैन, ठीक है। तो साइन, कॉस और टैन, तो साइन का रेशियो होता है, हर एक का ना एक रेशियो होता है। तो साइन का रेशियो मैं लिखूंगा सबसे पहले, उसके बाद मैं लिखूंगा कॉस का रेशियो, ठीक है, कॉस का रेशियो, और उसके बाद लिखूंगा टैन का रेशियो, ठीक है, ये तीन चीज का रेशियो मैं लिखूंगा यहाँ पे, ओके। तो साइन मतलब क्या होता है, साइन का रेशियो का मतलब ये होता है, एक फॉर्मूला है जो आपको याद रखना पड़ेगा। साइन का मतलब होता है अपोजिट अपॉन हाइपोटेनियस। अभी मैं पूरा पूरा लिखता हूं, पहले मैं शॉर्टकट लिख दूंगा तो आप कंफ्यूज जाओगे। एक्चुअली मुझे आदत लगी हुई है शॉर्टकट लिखने की, तो मैं आपको पूरा लिख के दिखाता हूं, ठीक है, आप कंफ्यूज मत होना दोस्तों। और उसको ना याद करने का जो ट्रिक है मेरे पास, जो एक ट्रिक है कि जिंदगी भर आप नहीं भूलोगे, मैंने भी शायद नाइन्थ में ही पढ़ा था पहली बार और अब मुझे अब तक याद है। उसके बाद, और पहले बात तो आपको पता है दोस्तों, मैं कोई टीचर नहीं हूँ कि मैं बार बार प्रैक्टिस करूँ। जो भी चीज़ मैं आपको पढ़ाता हूँ, आज एक सच्चाई बात बोलता हूँ आपको, जो भी चीज़ मैं पढ़ाता हूँ दोस्तों वो मैं देखता भी नहीं हूँ। कभी कभार हाँ कुछ चीज़ मुझे देखनी पड़ती है कि यार ये पढ़ाना है, ये पढ़ाना है, लेकिन मैं पहले से प्रिपेयर नहीं करता हूँ, क्योंकि ये चीज़ मुझे पहले से ही आता है, क्योंकि मैंने बचपन में ही इस तरह पढ़ाई की थी कि मुझे ये चीज़ आता था। और आपको पता ही मेरा फील्ड है नहीं है टीचिंग, मेरा फील्ड नहीं है, लेकिन मुझे पसंद है टीचिंग करना, और मुझे जो टाइम मिला है इस लॉकडाउन में, दैट्स वाई मैं ये टीचिंग फील्ड में आया, ताकि मैं आप लोग को यूट्यूब के माध्यम से आपको मैं क्वालिटी एजुकेशन वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट दे सकूँ, ठीक है। बस मेरा मकसद यही है और कुछ नहीं है कि आप अपने करियर में बहुत आगे बढ़ पाओ, बस और कुछ नहीं चाहता हूँ, ठीक है। तो चलो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगा, आपका लेक्चर लंबा हो जाएगा नहीं तो, ठीक है। तो फॉर्मूला मैं डायरेक्टली बता देता हूं। तो फॉर्मूला ये है, साइन का रेशियो का फॉर्मूला होता है दोस्तों अपोजिट अपॉन हाइपोटेनियस। इसका मतलब मैं आपको समझाऊंगा, पहले मैं फॉर्मूला एक बार लिख लूं। अपोजिट अपॉन हाइपोटेनियस, दूसरा होता है एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेनियस, ठीक है, और तीसरा जो है हमारा टैन, वो होता है अपोजिट अपॉन एडजेसेंट, ठीक है। तो हमेशा एक चीज आपको याद रखना है कि साइन जब भी आया, कोई भी साइन आएगा, मैं उसको अभी थीटा के फॉर्म में भी आपको फॉर्मूला लिख के दिखाऊंगा, टेंशन मत लो। तो साइन का रेशियो जो होता है वो अपोजिट अपॉन हाइपोटेनियस होता है, कॉस का रेशियो होता है एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेनियस, और टैन का रेशियो होता है अपोजिट अपॉन एडजेसेंट। अब इसको याद रखने का जो शॉर्टकट ट्रिक मैं आपको एक्सप्लेन करने जा रहा था वो है, ओ के लिए अपोजिट के लिए मैं लिखूंगा ओ, एडजेसेंट के लिए हाइपोटेनियस के लिए लिखूंगा एच, ठीक है, एडजेसेंट के लिए लिखूंगा मैं ए, हाइपोटेनियस के लिए अगेन एच, और यहाँ पे अपोजिट के लिए ओ, एडजेसेंट के लिए ए। तो तीन ही चीज होती है, तीन ही चीज होती है, या तो वो अपोजिट रहेगा साइड, या तो एडजेसेंट साइड रहेगा, या तो हाइपोटेनियस साइड रहेगा। तीन ही साइड होते हैं ना, क्योंकि ट्रायंगल में तीन ही साइड होते हैं, तो हमारा जो ये याद रखने का जो चीज है वो भी तीन ही हो सकता है। अब इसको याद कैसे करना है, साइन कभी भी आया, साइन के साथ थीटा आएगा तो थीटा का मैं फॉर्मूला लिखूंगा, लेकिन पहले साइन का रेशियो याद कर लो कि साइन का रेशियो होता है अपोजिट अपॉन हाइपोटेनियस, साइन का रेशियो होता है अपोजिट अपॉन हाइपोटेनियस, कॉस का रेशियो होता है एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेनियस, और टैन का रेशियो होता है अपोजिट अपॉन एडजेसेंट। कंफ्यूजिंग है तो याद रखने का शॉर्टकट है पहला क्या होता है, हमेशा साइन कॉस टेन, ये तीन का रेशियो याद रखो, तीन का सीक्वेंस याद रखो। पहले नंबर पे साइन, दूसरे नंबर पे कॉस, तीसरे नंबर पे टेन। साइन कॉस टेन कैसे याद रखोगे? Sine cos tan, sine cos tan. पहला साइन था, दूसरा कॉस था, तीसरा टेन था, ये याद रखो। और तीन होते हैं लेकिन आपको अभी नहीं पढ़ना है, वो हम लोग आगे पढ़ेंगे फ्यूचर में। लेकिन साइन कॉस टेन ये याद हो गया, साइन कॉस टेन याद हो गया। उसके बाद इसको कैसे याद रखना है, ओ एच। ओ एच का मतलब होता है ओह, बोलते हैं ना ओ यार क्या हो गया, ओह, ठीक है। तो ओ एच मतलब ओ, ए एच मतलब आह, ठीक है, ओ आह और ओए, ओए ऐसा बोलते हैं ना। तो आपको कैसे बोलना है, ओह आ ओए, ठीक है। तो ये याद रखने का ट्रिक मैंने बताया हुआ है। हम लोग कुछ मजाक में बोलते हैं ना, ऐसे कुछ गाना होता है ओ आ ओए वैसा वाला। तो मैंने ये बचपन में ट्रिक बना लिया था, क्योंकि दोस्तों लाइक मैं कोई क्लासेस नहीं जाता था, मेरा फाइनेंशियल कंडीशन बहुत खराब था बचपन में। आपको मैं क्या शेयर करूँ, अभी शेयर करने का टाइम नहीं है हमारे पास। लेकिन दोस्तों यहाँ पे बात यह है कि हम लोग को क्या पढ़ना है, जो चीज याद रखनी है उसका मैं ट्रिक बता रहा हूँ जो मैंने याद करके रखा था, और ये मुझे किसी ने बताया नहीं, ये मैंने खुद से बना लिया कि यार अपोजिट है, इसका मतलब ओ है, एच मतलब आ, ओ एच है तो ओ हो गया। तो हम लोग को अगर साइन याद करना है तो साइन का मतलब क्या हो गया, साइन का मतलब हो गया ओ, तो ओ मतलब ओ फॉर अपोजिट, नीचे एच फॉर हाइपोटेनस, तो अपोजिट अपॉन हाइपोटेनस, ऐसे याद रहेगा। फिर सेकंड है आ, आ मतलब क्या है, कॉस। सेकंड नंबर पे कॉस था ना, तो कॉस का क्या हो जाएगा आ, आ का मतलब क्या होता है, ए का मतलब एडजेसेंट, एच का मतलब हाइपोटेनियस। वैसे ही टैन, तीसरे नंबर पे टैन है तो लास्ट में क्या था, ओ आ ओ ए, तो टैन का क्या है, ओ ए है, तो ओ ए मतलब O for opposite, A for adjacent, ऐसे आपको याद रखना है, ठीक है। अब इसको प्रैक्टिकली कैसे यूज करना है ये भी मैं बता देता हूं। तो कैसे याद रखना है इसको, आप देखो यहाँ पे, ठीक है। जैसे मैंने बोला कि ये साइन का कॉस का एंड टैन का रेशियो मैंने बता दिया, तो थीटा के हिसाब से कैसे आएगा, तो साइन थीटा का एक फॉर्मूला बनेगा, वैसे ही कॉस थीटा का एक फॉर्मूला बनेगा और टैन थीटा का एक फॉर्मूला बनेगा। क्या बनेगा देखो यहाँ पे, ठीक है, सेम वही रहेगा, बाकी कुछ फर्क नहीं है। अगर देखा जाए तो कुछ फर्क नहीं है। क्या देखना है आपको, साइन थीटा, तो साइन रे का रेशियो क्या है, आपको लिखना है अपोजिट अपॉन हाइपोटेनस, ये पूरा लिखना आपको, ठीक है। ये मैंने शॉर्टकट आपको बताने के लिए बता रहा हूं, लेकिन याद आपको पूरे के तौर पर रखना है। ओ का मतलब अपोजिट, एच का मतलब हाइपोटेनस। तो यहाँ पे आप थीटा देखो, समझ लो मेरा ए यहाँ पे क्या मैंने माना है, थीटा माना है, जो भी आपको दिया रहेगा उसमें आपको बोला रहेगा कि थीटा क्या है, तो थीटा यहाँ पे ए है, तो साइन थीटा का वैल्यू क्या आ जाएगा, अपोजिट अपॉन हाइपोटेनस। तो यहाँ पे अपोजिट क्या है, थीटा का, ये जो थीटा एंगल दिख रहा है इसके अपोजिट में क्या है, बीसी, ठीक है ना, तो बीसी अपोजिट हो गया और नीचे है हाइपोटेनस। तो हाइपोटेनस का मतलब ये होता है 90 डिग्री के अपोजिट वाला साइड, तो ये 90 डिग्री है, इसके अपोजिट वाला साइड एसी मेरा हाइपोटेनस होता है ना, ये तो आपको पता ही होगा। राइट एंगल ट्रायंगल में आप हाइपोटेनस कैसे पहचानते हैं, 90 के अपोजिट वाला जो होता है वो हाइपोटेनस हमेशा होता है, ठीक है। तो ये हो गया पहले का answer, sine theta is equal to BC upon AC. अब ये बीसी का और एसी का अगर कुछ वैल्यू दिया होता फोर बाय फाइव जो भी होता तो वो आ जाता वहां पे, ठीक है। बट ये वैल्यू सभी हम लोग को सीखना नहीं है, पहला जो प्रैक्टिस हम लोग करेंगे ना उसमें बस ऐसे ही फॉर्म में बस कन्वर्ट करके लिखना होगा और कुछ नहीं होगा, ठीक है। वैसे कॉस थीटा क्या आ जाएगा, देखो थीटा है, कॉस का मतलब क्या होता है, ओ आ, याद नहीं है देखो मैं देख भी नहीं रहा हूं, ओ आ, आ मतलब ये लिख दो आ, पहले लिख दो आ, ठीक है, ए एच, ठीक है, ए का मतलब एडजेसेंट, तो एडजेसेंट क्या होता है, जस्ट बाजू वाला, तो थीटा ये है, एडजेसेंट मतलब ये वाला हो गया बाजू में, ठीक है, तो ये हो गया ए बी, ठीक है ना, एडजेसेंट साइड कौन सा है, ए बी है, और हाइपोटेनस तो आपने पहचाना पहले से ही है, तो ए सी हो गया। टेन का मतलब होता है ओ आ ओ ए, टेन का मतलब होता है ओ ए, तो ओ ए मतलब ओ बाय ए, ठीक है, तो ओ मेरे लिए क्या है, अपोजिट मेरे लिए अगेन बी सी है, और ए मेरे लिए क्या है, अगेन ए बी है, तो बी सी बाय ए बी। तो इस तरह तीनों आपने निकाल लिया, साइन थीटा का वैल्यू, कॉस थीटा का वैल्यू एंड टेन थीटा का वैल्यू आपने निकाल लिया। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूँ थक गया दोस्तों, तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये आपको समझ में आ गया रहेगा। तो आज थकेंगे नहीं, आज थकेंगे नहीं, क्योंकि आज हमें सॉल्व करना है हमारा प्रैक्टिस सेट नंबर 8.1 भी। तो इसमें टोटल चार एग्जाम्पल है, तीन एग्जाम्पल में कोशिश करूंगा मेहनत करके आपके लिए सॉल्व कराने की, बट टेंशन नहीं लेना है, मैं हूं यहाँ पे, बस ध्यान से देखो। अभी मैं चलता हूं प्रैक्टिस सेट के ऊपर। उम्मीद करता हूं कि बेसिक चीजें आपको समझ में आ रहेगा, ये सबसे बेसिक चीज था, इसमें कुछ भी परेशानी आपको नहीं हुई रहेगी, ठीक है। तो लोग एक्चुअली डरा के रखते हैं, मैंने बहुत बार स्टूडेंट्स लोग को बात करते हुए सुना है, और जब मैं छोटा था ना आप लोग के एज का, तो बहुत लोग बोलते थे, डराते थे। क्या डराते थे कि सबसे ज़्यादा हार्ड अगर ज्योमेट्री में कुछ चीज़ होता है वो होता है ट्रिग्नोमेट्री। मैं बोलता था यार सबसे ईजी मेरे को ट्रिग्नोमेट्री लगता है। क्यों? क्योंकि यार है ही ईजी, है कि नहीं? आपको समझ में आ रहा होगा ईजी है। अभी प्रैक्टिस सेट सॉल्व कराऊंगा और ईजी लगेगा, टेंशन मत लो, ठीक है। तो चलो सॉल्व करते हैं इसको। प्रैक्टिस सेट नंबर क्या है? प्रैक्टिस सेट नंबर है 8.1, ठीक है। तो चलो सॉल्व करते हैं 8.1। दोस्तों आप लोग से बस एक ही रिक्वेस्ट है, इतना मैं मेहनत करके आप लोग के लिए वीडियोस बनाता हूं, तो बस आप लोग के रिक्वेस्ट है, ये वीडियो अगर पसंद आ रहा होगा तो वीडियो को लाइक कर देना, और दोस्तों मैक्सिमम पीपल तक शेयर करना, क्योंकि मैंने नोटिस किया बहुत दिनों से वीडियो रीच नहीं हो रहा है, बिकॉज सम पीपल सिर्फ देख रहे हैं, उसको शेयर नहीं कर रहे। क्योंकि दोस्तों मैं मेहनत करता हूँ, तो आप लोग को अगर मेरी मदद करना है तो बस आप एक ही चीज़ से कर सकते हो कि आप ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोज़ को अच्छे लोगों तक शेयर करो, सो दैट वो लोग भी वीडियोज़ देख सके और वो लोग भी आगे शेयर कर सके। तो प्लीज़ ये चीज़ जरूर से करना, ताकि मुझे अच्छा लगेगा, ज़्यादा लोग मेरे वीडियोज़ का फायदा उठा पाएंगे। तो ठीक है, तो जरूर से कर देना, उम्मीद करता हूं कि आप लोग कर पाओगे ये चीज। ओके, तो चलिए शुरुआत करते हैं। प्रैक्टिस सेट नंबर 8.1 की अगर मैं बात करूं, सबसे पहला क्वेश्चन अगर मैं बात करूं, आप देख सकते हो अपने बुक में, पहला क्वेश्चन में एक डायग्राम दिया हुआ है जिसका नाम है पी क्यू आर, ठीक है। एक डायग्राम बना लेते हैं, इस प्रकार से डायग्राम है, ठीक है, ऐसा कुछ डायग्राम दिया हुआ है आपको जिसका नाम है P, this is point Q and this is R, और ये 90 डिग्री ऐसा देके रखा हुआ है। तो ये पी क्यू आर एक डायग्राम दिया हुआ है, इसमें पूछा है कि ये राइट एंगल ट्रायंगल है पी क्यू आर का, राइट द फॉलोइंग रेशियोज। आपको कुछ रेशियोज निकालने हैं, यहाँ पे क्वेश्चन लिख देता हूं। पहला है साइन पी, दूसरा है, दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे चार क्वेश्चन दिए हुए हैं, sine P cos Q, cos Q का वैल्यू निकालना है। तीसरा आपको निकालना है दोस्तों टेन पी, ठीक है, टेन पी का भी वैल्यू निकालना है, और चौथा आपको निकालना है टेन क्यू, ठीक है, tan Q, thank you, tan Q, thank you, ठीक है। तो ये चारों का वैल्यू निकालना है, निकाल सकते हैं, सिंपल है, बहुत सिंपल है। पहला क्या है, साइन पी, तो चलो सॉल्व करते हैं। पहला साइन पी का वैल्यू कैसे निकालोगे, साइन का मतलब क्या होता है, ओह, बताया था ना, साइन का मतलब है ओह, तो ओह मतलब अपोजिट अपॉन हाइपोटेनियस, ठीक है ना, याद आ गया ना। ओ, ओ मतलब अपोजिट अपॉन हाइपोटेनियस। तो अपोजिट क्या है, साइन पी है ना, तो पी किधर है देखो, ये पी है, तो ये वाला एंगल हो गया। तो पी का अपोजिट कौन सा है, क्यू आर, तो क्यू आर अपॉन नीचे हाइपोटेनस आना चाहिए था, हाइपोटेनस इसमें से कौन सा है, 90 के अपोजिट वाला, ये 90 है, इसके सामने कौन है, पी क्यू। आ गया आंसर, हो गया पहला सॉल्व। देखो कितना इजी है, एक सेकंड लगा सॉल्व करने में, ठीक है। तो यही बोलता हूं हमेशा, कंसेप्ट क्लियर करो। मैं बार बार दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बोलता हूँ, आपको लगता है क्या पागल है बार बार बोलता है, लेकिन मैं बार बार इसलिए बोलता हूँ दोस्तों, रट्टा तो आप मार लोगे, बहुत सारे लोग रट्टा मार के चले जाते हैं, लेकिन रट्टा मार लोगे लेकिन कुछ अलग से पूछ देगा तो नहीं कर पाओगे। लेकिन कंसेप्ट क्लियर रहेगा, कौन सा भी पूछने दो, बोलो सामने वाले यार तू कोई भी दे दे मैं सॉल्व करके दिखा दूंगा, क्योंकि मेरे को यहां से कंसेप्ट क्लियर है, ठीक है। चलो सेकंड क्या है, second cos Q, cos Q, cos Q, cos का मतलब क्या होता है, सेकंड नंबर पे कॉस सेकंड नंबर पे होता है ना, साइन के बाद कॉस, कॉस क्या होता है, ओ आ, यानी कि एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेनियस, आ होता है ना, आ, ठीक है, एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेनियस। एडजेसेंट क्या होता है, क्यू किधर है, देखो क्यू, क्यू का एडजेसेंट क्या होगा, बाजू में कौन है, ये कि ये, कंफ्यूजन होता है ना, हमेशा याद रखना क्यू के बाजू में यही होगा, क्योंकि ये तो आप, आपका हाइपोटेनियस है ना, ये तो आपका हाइपोटेनियस है, तो ये तो ले ही नहीं सकते ना, क्योंकि 90 के अपोजिट वाला हाइपोटेनियस है, ये सबके लिए हाइपोटेनियस होगा, तो ये वाला हाइपोटेनियस है, यानी कि जो साइड होगा एडजेसेंट का यही होगा क्यू आर, तो ये क्यू आर एडजेसेंट हो गया, हाइपोटेनस तो सबको पता है पी क्यू है, डाल दिया। तीसरा थर्ड क्वेश्चन tan P, देखो tan निकालना है, tan कितने नंबर पे आता है, थर्ड नंबर पे, ओ आ ओ ए, ओ ए मतलब अपोजिट अपॉन एडजेसेंट, ओ ए हो गया ना, ओ ए, ठीक है। अपोजिट क्या होता है, पी का अपोजिट किधर है, पी का अपोजिट क्यू आर, ठीक है, पी का अपोजिट क्यू आर है, एडजेसेंट क्या है, पी का एडजेसेंट कौन सा रहेगा, ये रहेगा कि ये रहेगा, अगेन यही रहेगा क्योंकि ये हाइपोटेनियस है, तो पी आर, तो Q R by P R, ये हो गया। चौथा, चलो चौथा थोड़ा टेढ़ा जा रहा हूँ, माफ कीजिएगा, फ्लो में मैंने थोड़ा सा टेढ़ा बना दिया, लेकिन उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को दिख रहा होगा, समझ में तो आ रहा होगा। चौथा है टैन क्यू, थैंक यू का करते हैं, थैंक यू, थैंक यू किधर है, टैन का मतलब अगेन क्या होता है, टैन का मतलब होता है ओ ए, ठीक है, तो ओ ए कैसे लिखेंगे, अपोजिट अपॉन एडजेसेंट, ठीक है ना। अपोजिट किधर है, देखो क्यू का अपोजिट, क्यू का अपोजिट है ये वाला साइड यानी कि पी आर, और एडजेसेंट क्यू का बाजू वाला कौन सा साइड है, क्यू का बाजू वाला साइड ये है यानी कि Q R, P R upon Q R. देखो खत्म हो गया, चारों के चारों का आंसर आपने निकाल लिया, बस यही करना था। अगर आपको क्वेश्चन में कभी कभार ऐसा भी पूछता है कि ये जो साइड्स होते हैं ना इसके वैल्यू भी दिए होते हैं, तो ये क्यू आर का जो भी वैल्यू रहेगा डाल देना, पी आर का जो भी वैल्यू होगा तो डाल देना, तो नंबर के रेशियो आ जाएंगे और कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ कि पहले क्वेश्चन का आंसर आपको समझ में आ रहेगा, बहुत सिंपल है मेरी नजर में तो ये सबसे सिंपलेस्ट चैप्टर है आपके लिए, तो उम्मीद करता हूँ ये समझ में आ गया होगा। हाँ, स्क्रीनशॉट आप ले सकते हो अगर आपको लेना है दोस्तों, मैं भूल जाता हूँ बार बार, थोड़ा सा टाइम नहीं देता हूँ, फटाफट रफ कर लेता हूँ, लेकिन आपके पास तो कंट्रोल है, आपके हाथ में वीडियोस आप देखते हो तो आपके हाथ में कंट्रोल है, हमारे हाथ में टाइम है, और मैं कोशिश करता हूँ जितना कम टाइम आपका लूँ, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि आपका मैं वेस्ट करवाऊँ, टाइम वेस्ट करना मुझे अच्छा नहीं लगता है। बहुत सारे लोग बकवास बातें करते हैं आके, अलग अलग लोग अलग अलग चैनल्स खोल के बैठे बकवास बातें करते हैं, but I don't want to waste your time because your time is very precious, your time is very valuable and also your internet connection is also valuable ना, पैसे भरते हो ना आप, तो उसका मैं वेस्ट नहीं करूंगा। आप जो भी इंटरनेट से खर्चा कर रहे हो तो ये सिर्फ वीडियो देखो और काम की चीज देखो, बाकी फा, फालतू बकवास नहीं करता मैं, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गया होगा। चलते हैं अगले एग्जाम्पल की तरफ। ओके, तो ध्यान से देखना, चलते हैं, ठीक है। सेकंड एग्जांपल, हेडिंग डाल दिया। क्वेश्चन नंबर 2 ऑफ 8.1 क्या है, एक डायग्राम अगेन दिया हुआ है। सबसे पहले वो डायग्राम को मैं ड्रॉ कर लेता हूं। इस प्रकार कुछ डायग्राम दिया हुआ है, ठीक है ना, ऐसा कुछ डायग्राम है जिसमें आपको लेबलिंग दिया हुआ है एक्स वाई जेड, ठीक है, this is X point, this is Y point, this is Z point, ठीक है, और ये अगेन 90 डिग्री ऐसा दिया हुआ है। और एक चीज इसके वैल्यूज दिए हुए हैं, लेकिन वो वैल्यूज नंबर के फॉर्म में नहीं, आपको अल्फाबेट्स के फॉर्म में दिया। This is A, this is B and this is C. ये वाला साइड ए है, बी है, ये सी है। आपको चार क्वेश्चन अगेन इसमें पूछा हुआ है। पहला आपको निकालना है साइन एक्स, ठीक है, यहां पे निकाल देंगे। सेकंड आपको निकालना है क्या है, टेन जेड, टेन जेड निकालना है, ठीक है, निकाल देंगे। तीसरा आपको निकालना है, क्या निकालना है, तीसरा कॉस एक्स निकालना है, कॉस एक्स। और चौथा आपको निकालना है, क्या निकालना है, fourth tan x, tan x निकालना है, टेन एक्स। चारों निकालना है, निकाल सकते हैं। कैसे निकालेंगे, बहुत सिंपल है। अगेन साइन एक्स याद करो, साइन का क्या था, ओ, ओ, ठीक है ना, साइन का क्या था, ओ, यानी कि अपोजिट अपॉन हाइपोटेनियस। ओ का मतलब ये होता है ना ओ और एच, ओ एच होता है ना अपोजिट। ओह मतलब देखो मैं हमेशा ओ आ ओ ए बोलता हूं ना, तो ओ का मतलब क्या होता है, ओ बाय एच। आह का मतलब क्या होता है, ए बाय एच। ओ ए का मतलब क्या होता है, ओ बाय ए। ऐसा याद रखो, अपोजिट हाइपोटेनियस। देखो आ गया ऐसे, ठीक है, याद रहेगा। उम्मीद करता हूं कि यह जिंदगी भर नहीं भूलोगे आप लोग, ठीक है, जैसे मैं नहीं भूला हूं अभी तक, फिलहाल 25 साल का हो गया। बचपन में जब मैंने पढ़ा था नाइन्थ स्टैंडर्ड में, आप लोग की एज कितनी होगी, 15-16 साल की, बराबर। तो मैं भी 15-16 साल के एज में पढ़ा था और आज मेरा 25 साल है, लगभग 10 साल हो गया, करेक्ट है। मेरे को नाइन्थ पढ़े हुए 10 साल लगभग हो गया, तो आप सोच सकते हो कि मुझे अभी भी याद है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं कि आप लोग भी याद रखोगे। चलो साइन एक्स है तो एक्स किधर है, एक्स किधर देखो ये वाला एक्स है, तो एक्स का अपोजिट अपॉन हाइपोटेनस। एक्स का अपोजिट क्या आएगा, देखो एक्स का अपोजिट है ये वाला साइड, यानी कि क्या नाम है इसका, वाई जेड, वाई जेड नाम है ना, साइड का नाम क्या है, वाई जेड है। और हाइपोटेनियस कौन सा होगा, 90 के अपोजिट वाला, यानी कि ये वाला एक्स जेड। तो Y Z upon X Z, लेकिन वैल्यू क्या है, वाई जेड का वैल्यू दिया हुआ है ए और एक्स जेड का वैल्यू दिया हुआ है सी, यानी ए बाई सी। आ गया आंसर, खत्म, ठीक है। वैसे टेन जेड, जेड किधर है देखो ये वाला, तो जेड ये है, लेकिन टेन का वैल्यू क्या होता है, तीसरे पोजीशन में टेन आता है, यानी ओ आ ओ ए, ओ ए मतलब अपोजिट अपॉन एडजेसेंट, ये हो गया ओ ए। और जेड के लिए जेड है ना ये टेन जेड, तो जेड ये रहा, अपोजिट क्या है इसके लिए, ये वाला पार्ट, यानी कि एक्स वाई, ठीक है। तो एक्स वाई अपॉन एडजेसेंट क्या होगा इसके लिए, बाजू वाला कौन सा होगा, ये तो हाइपोटेनस है तो यही होगा, यानी कि वाई जेड। तो X Y upon Y Z, यानी कि एक्स वाई कितना है, एक्स वाई है बी और वाई जेड कितना है ए, तो बी बाई ए। वैसे कॉस एक्स, एक्स किधर है ये वाला, पहले कॉस का वैल्यू क्या होता है, ओह आ, यानी कि एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेनियस, ये हो गया आ। एक्स के लिए एडजेसेंट क्या होगा, एक्स के लिए यही वाला होगा, that is X Y upon hypotenuse यही है, दैट इज एक्स जेड, तो क्या हो जाएगा बी बाई सी।
ठीक है, समझ में आ रहा है दोस्तों, क्लियर है? उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आ रहा होगा। बहुत सिंपल सा चीज है, इसमें कुछ भी डिफिकल्टी नहीं है देखा जाए तो। और टेन एक्स, लास्ट में टेन एक्स है तो टेन का होता है ओ आ ओ ए, ओ ए मतलब अपोजिट अपॉन एडजेसेंट, ठीक है ना, अपोजिट अपॉन एडजेसेंट है तो एक्स का अपोजिट क्या है, यहाँ पे आप देखो एक्स का अपोजिट है ये वाला, यानी कि वाई जेड अपॉन एक्स का एडजेसेंट क्या है ये वाला, यानी कि एक्स वाई। तो वाई जेड का वैल्यू दिया हुआ है हमें, वाई जेड की तरह देखो वाई जेड का वैल्यू है ए और एक्स वाई का वैल्यू है बी, यानी कि ये हो जाएगा ए बाय बी। क्लियर है, हो गया चारों के चारों का आंसर जो हमें निकालना था। क्लियर है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये चीज समझ में आ गया होगा। बहुत सिंपल सा कंसेप्ट है एंड बहुत ही ईजी है। तो ये था हमारा सेकंड क्वेश्चन का आंसर। वैसे आप देखोगे थर्ड क्वेश्चन भी इसी प्रकार दिया है, कुछ भी हार्ड नहीं है, इस बार वैल्यूज दिए हुए हैं उसमें, ठीक है, लेकिन वैल्यू से घबराना नहीं है। कैसे करना है सॉल्व करते हैं आपके लिए। थर्ड एग्जांपल भी मैं कोशिश कराऊंगा आपके लिए सॉल्व कर दूं एंड चौथा आपके लिए होमवर्क दूंगा, ठीक है। तो थर्ड एग्जांपल भी आपको सॉल्व करके दिखा देता हूं, ठीक है। उम्मीद करता हूं आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, मैंने रफ कर लिया। आप वीडियो को पॉज करके कंट्रोल कर सकते हो, फिर आपको जो नोट डाउन बेस्ट रहेगा दोस्तों, मैं तो बोलता हूँ नोट डाउन करते जाओ। आप वीडियोस देखते हो, वीडियोस देखो, नोट डाउन करो, नहीं समझ में आ रहा है वापस रिवाइंड करो, क्योंकि आपके हाथ में कंट्रोल है ना, आप ऊपर नीचे कैसे भी करके देख सकते हो वीडियो, कोई परेशानी नहीं है, ठीक है ना। चलो तीसरा एग्जाम्पल जो कि इस चैप्टर I mean to से इस प्रैक्टिस सेट का तीसरा एग्जाम्पल है और आज का मेरे लिए आखिरी एग्जाम्पल है, क्योंकि चौथा मैं आपको होमवर्क देने वाला हूं। तो पहले डायग्राम बना लेता हूं तीसरे का। क्या दिया हुआ है, इस प्रकार ऐसे कुछ डायग्राम दिया हुआ है आपको, ठीक है। क्या दिया हुआ है नाम इसका, एल एम एन, ठीक है ना, एल एम और एन, ये तो दिख ही रहा है 90 डिग्री है, ठीक है। और एल और एन का भी वैल्यू दिया हुआ है, एक का वैल्यू दिया है 50 डिग्री, दूसरे का 40। ये आपका 50 डिग्री ऐसा बोल के रखा है और ये आपका 40 डिग्री बोल के रखा है। क्वेश्चन आपको क्या निकालने बोला है, पहला पहला इसमें पूछा है साइन 50 निकाल के दिखाओ। चलो ठीक है, साइन 50 निकाल लेंगे। साइन 50 डिग्री का वैल्यू निकालने बोला है। सेकंड क्या बोला है, कॉस 50। अरे बाप रे, खतरनाक दे दिया, कॉस 50। डरना नहीं है बिल्कुल, मैं खतरनाक बोल रहा हूँ लेकिन है नहीं, बहुत ईजी है। अभी आपने जैसा सॉल्व किया सेम वैसे ही है, ठीक है। तो थर्ड है टेन फोर्टी, थर्ड आपको टेन फोर्टी सॉल्व करना है एंड चौथा जो है वो है कॉस 40, ठीक है। चलो हो जाएगा सॉल्व, हो जाएगा, बहुत सिंपल है। कैसे करेंगे, अगेन साइन है, साइन का मतलब क्या होता है, ओह, यानी कि अपोजिट अपॉन हाइपो, हाइपोटेनियस। पूरा पूरा लिखना, ठीक है, मैं शॉर्टकट लिखता हूँ, आप लोग पूरा पूरा लिखना, अपोजिट अपॉन हाइपोटेनियस ऐसा। तो 50, साइन 50 किधर है, 50 किधर है, देखो 50 किधर है, यहाँ है 50, 50 का अपोजिट, अपोजिट यानी ये वाला, तो ये कितना हो जाएगा एम एन, तो is equal to M N divide by hypotenuse कौन सा होगा, 90 के अपोजिट वाला, यानी कि ये पूरा हाइपोटेनियस है L N, M N upon L N, हो गया, कुछ करना ही नहीं है, खत्म हो गया। कॉस 50, कॉस 50, कॉस का मतलब होता है ओह आह, यानी कि एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेनियस, ठीक है। 50 के लिए, 50 किधर है, अगेन इधर है, 50 के लिए हाइपोटेनियस कौन सा है, ये वाला है, सबके लिए तो हाइपोटेनियस सेम ही होता है वैसे तो, L N, sorry L N, ये माफ कीजिएगा मुझे, एडजेसेंट है ना, तो 50 के लिए एडजेसेंट कौन सा है, ये वाला एल एम, पहले एल एम आएगा, उसके नीचे हाइपोटेनियस एल एन आएगा, ठीक है, ये हो गया। तीसरा टेन है, टेन का मतलब क्या होता है, ओ आ ओ ए, ओ ए, ओ ए का मतलब opposite upon adjacent, O A, ठीक है। 40 किधर है, ये वाला, 40 के लिए अपोजिट ये वाला साइड, तो एल एम अपॉन 40 के लिए एडजेसेंट बाजू वाला कौन सा है, इसके लिए ये वाला बाजू वाला है, 40 का बाजू वाला यही है ना, ये तो हाइपोटेनस है, तो ये वाला बाजू वाला यानी एम एन लिख दिया एम एन, ठीक है। लास्ट वन कॉस 40, कॉस के लिए अगेन क्या होता है, कॉस का होता है एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेनियस, आ होता है, सॉरी हाइपोटेनस करेक्ट है, ये लिख दिया आपने। 40 का बाजू वाला कौन सा है, अगेन एम एन है, लिख दिया एम एन, और नीचे हाइपोटेनस आ जाएगा, हाइपोटेनस सबके लिए सेम होता है एल एन, आ गया आंसर खत्म। कुछ परेशानी हुई? बिल्कुल नहीं हुई। तो उम्मीद करता हूं कि ये क्वेश्चन भी आपको समझ में आ रहेगा। बहुत ही सिंपल सा स्वीट सा एग्जांपल है एंड इसमें कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं आएगा। बस मेरी गारंटी, आप लोग बस हमारा वीडियो पूरा देखो और कंसेप्ट समझ लो, खुद से प्रैक्टिस करो, डेफिनेटली आ जाएगा। तो रिमेनिंग फोर्थ एग्जाम्पल, एक ही एग्जाम्पल आज दे रहा हूं मैं आपको होमवर्क, बाकी सब मैंने करा दिया। तो उम्मीद करता हूं कि आपको पहला जो हमारा प्रैक्टिस सेट है इसी के साथ खत्म होता है, तो ये चीज समझ में आ गया होगा। एंड लोग जो आपको डरा के रखते थे ट्रिग्नोमेट्री हार्ड है हार्ड है, ऐसा कुछ नहीं है। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोग को ये चीज समझ में आ गया होगा। आगे भी जो टॉपिक्स रहेंगे नेक्स्ट लेक्चर में कंटिन्यू कर लेंगे दोस्तों। तो आज के लिए इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा है दोस्तों प्लीज हमें कमेंट करके बताइएगा, अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है दोस्तों तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, अपने सारे फ्रेंड्स लोग को शेयर करो दोस्तों, बहुत मेहनत कर रहा हूं दोस्तों, प्लीज इसके लिए एक फटाफट से शेयर कर देना सबको। चैनल पे न्यू हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को हिट कर देना दोस्तों, ताकि जब भी हम लोग वीडियो अपलोड करेंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.